प्यार में बदला खुद को, पत्नी ने पति से कहा, कितनी देर तक समाचार पत्र पढ़ेंगे आप? यहाँ आ जाओ और अपनी प्यारी बेटी को खाना खिलाओ। पति ने समाचार पत्र एक तरफ फेंका और बेटी की ओर ध्यान दिया। बेटी की आंखों में आंसू थे और सामने खाने की प्लेट। बेटी एक अच्छी लड़की है और अपनी उम्र के बच्चों से ज़्यादा समझदार। पति ने खाने की प्लेट को हाथ में लिया और बेटी से बोला, बेटी खाना क्यों नहीं खा रही हो? आओ बेटी मैं खिलाऊं। बेटी जिसे खाना नहीं भा रहा था, सुबक सुबक कर रोने लगी और कहने लगी, मैं पूरा खाना खा लूँगी पर एक वादा करना पड़ेगा आपको। वादा? पति ने बेटी को समझाते हुए कहा, इस प्रकार कोई महंगी चीज़ खरीदने के लिए जिद नहीं करते। नहीं पापा, मैं कोई महंगी चीज़ के लिए जिद नहीं कर रही हूँ। फिर बेटी ने धीरे धीरे खाना खाते हुए कहा, मैं अपने सभी बाल कटवाना चाहती हूँ। पति और पत्नी दोनों अचंभित रह गए कि बेटी को बहुत समझाया कि लड़कियों के लिए सिर के सारे बाल कटवाकर गंजा होना अच्छा नहीं लगता, पर बेटी ने जवाब दिया, पापा आपके कहने पर मैंने सारा खाना जो कि मुझे अच्छा नहीं लग रहा था खा लिया और अब वादा पूरा करने की आपकी बारी है। अंततः बेटी की जिद के आगे पति और पत्नी को उसकी बात माननी ही पड़ी। अगले दिन पति बेटी को स्कूल छोड़ने गया। बेटी गंजी बहुत ही अजीब लग रही थी। स्कूल में एक महिला ने पति से कहा, आपकी बेटी ने एक बहुत ही बड़ा काम किया है। मेरा बेटा कैंसर से पीड़ित है और इलाज में उसके सारे बाल ख़त्म हो गए। वह इस हालत में स्कूल नहीं आना चाहता था क्योंकि स्कूल के लड़के उसे चिढ़ाते हैं। पर आपकी बेटी ने कहा वह भी गंजी होकर स्कूल आएगी और वह आ गई। इस कारण देखिए मेरा बेटा भी स्कूल आ गया। आप धन्य हैं कि आपके घर ऐसी बेटी है। पति को यह बात सुनकर रोना आ गया और उसने मन ही मन सोचा कि आज बेटी ने सिखा दिया कि प्यार क्या होता है। इस पृथ्वी पर खुशहाल वह नहीं हैं जो अपनी शर्तों पर जीते हैं, बल्कि खुशहाल वे हैं जो जिन्हें वे प्यार करते हैं उनके लिए बदल जाते हैं। प्यार के लिए जो खुशी से खुद को बदल दे वो ही सच्चा प्यार होता है। अगर खुद को बदलना एक मजबूरी लगे तो वो प्यार नहीं, एक समझौता होता है। ये छोटी सी स्टोरी कितनी हार्ट टचिंग थी, आंसू भी आने लगे। कैसी लगी? अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह से न्यू वीडियो देखने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।